Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another revisionary video on direct tax. तो आज हम Direct Tax के बारे में बात करेंगे। Direct Tax से रिलेटेड किस टाइप के क्वेश्चंस एक्सपेक्टेड है, सारे चैप्टर को पूरा रिवाइज करने वाले हैं हम, तो लास्ट तक बने रहे। एंड आई होप कि आपको ये रिवीजन भरे सेशंस इंटरेस्टिंग लग रहे हैं, रिवीजन से आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट मिल रहा है। और अगर आपको ये सेशंस अच्छे लग रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, बिकॉज अगर आप लाइक करोगे तो यूट्यूब का एल्गोरिदम आगे ये वीडियो को प्रमोट करेगा एंड उसके बेसिस पे इसका काफ़ी सारे बच्चों को इसका बेनिफिट मिल पाएगा। तो अगर हम टैक्स की बात करें तो टैक्सेशन में सबसे इम्पॉर्टेंट जो पार्ट है that is students are getting confuse कि क्वेश्चंस किस टाइप के पूछे जाएंगे। सारे पॉइंट्स के बारे में हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे ताकि ओवरऑल ये जो कंफ्यूजन आपके दिमाग में होगा ये क्लियर हो सकता है और आपके जितने भी चैप्टर्स है, जितने भी हेड्स ऑफ इनकम है, सैलरी से लेके अदर सोर्सेस तक, सारे के बेसिस पे मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा एग्जैक्टली कि क्या-क्या चीज़ों के ऊपर फोकस करना है। सबसे पहले बिफोर आई स्टार्ट एक प्लेलिस्ट बनाया है, प्लेलिस्ट में जाइए, सारा कुछ डिटेल मिलेगा। और अगर आपको प्लेलिस्ट में प्रॉपर वीडियोस नहीं मिल रहे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ से आप मैसेज करें। मैसेज करने के बाद मैंने पूरे वीडियो की लिंक जो एक प्रॉपर लाइन में बनाई है वो मैं आपको व्हाट्सएप के थ्रू मैसेज कर दूंगा। तो अगर आपको नहीं मिल पा रहा है तो जस्ट मुझे एक व्हाट्सएप पे मैसेज करें कि direct tax videos, so I will send you everything, ताकि आप सभी चीज़ों को प्रॉपरली रिवाइज कर पाओगे। सो, सबसे पहले जो टॉपिक हम देखने वाले हैं, जिसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं, ऑलरेडी वीडियोस अवेलेबल है इसका, वो सबसे पहला टॉपिक है आपका रेसिडेंशियल स्टेटस का। तो आप सभी को पता है रेसिडेंशियल स्टेटस जो है उसके ऊपर रूल्स है और ये जो रूल्स है वो कवर होते हैं आपके सेक्शन फाइव के बेसिस पे। तो एकदम सिंपल है, यहाँ से ऑब्जेक्टिव्स भी बन सकते हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन मेजर पार्ट जो है सैलरी, हाउस प्रॉपर्टी, वहाँ से आपके क्वेश्चंस बनेंगे। तो रेसिडेंशियल स्टेटस में सबसे इंपॉर्टेंट है आपका जो प्रीवियस ईयर है, प्रीवियस ईयर में वो इंडिविजुअल इंडिया में 182 डेज या उससे ज़्यादा रहना चाहिए। तो 182 डेज या उससे ज़्यादा अगर रहता होगा तो उसको हम रेसिडेंट ऑफ इंडिया मानेंगे। अगर वो नहीं रहता होगा तो पिछले चार साल में वो इंडिया में 365 डेज या उससे ज़्यादा रहना चाहिए, ये सबसे पहला बेस है। एंड वो आपका जो प्रीवियस ईयर है उसमें कम से कम 60 डेज या उससे ज़्यादा रहना चाहिए। तो कंडीशंस के नंबर्स याद रखें, अगर आप नंबर याद रखोगे तो that will be better for you to analyse the residential status. इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से आप एक बार पढ़ सकते हैं। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट है, छोटे छोटे टॉपिक्स है। दूसरा जो आपका टॉपिक है या छोटा पार्ट है that is scope of total income.
तो अगर हम स्कोप ऑफ टोटल इनकम की बात करें तो scope of total income is covered as per section five. ठीक है, काफ़ी सिंपल है, ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है। मैं अभी आपको तीन रूल्स रिवाइज करवाऊंगा, ये तीन रूल्स पढ़ के जाना, ये पूरा सम राइट आ जाएगा आपका। तो काफ़ी सिंपल है। तीन रूल्स क्या है? सबसे पहले स्कोप ऑफ टोटल इनकम में आपको करना क्या पड़ता है, आपको तीन कॉलम बनाने पड़ते हैं, आर ओ आर का कॉलम, आर एन ओ आर का कॉलम और एन आर का column, which is called as non resident. बहुत ही सिंपल है। If you see the books, बहुत सारी चीज़ें दी होगी, income received in India, income deemed to be received in India, income accrued और arise in India. So this all points basically creates confusion in the minds of students. तो इसलिए सिंपल चीज़ आपको याद रखनी है, अगर इंडिया से रिलेटेड इनकम है, एकदम सिंपल रूल बता रहा हूँ, आई होप कि आपको ये सारी बातें समझ में आएगी और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आएंगे वो आपके क्लियर हो जाएंगे। अगर इंडिया रिलेटेड इनकम आया तो आपको क्या करना है, तीनों कॉलम में लिखना है। अगर इंडिया रिलेटेड इनकम आया, अगर इंडिया में इनकम मिला तो कुछ टेंशन ही नहीं है। अगर फॉरेन में इनकम मिला और इंडिया लेके आए, ठीक है, फॉरेन में इनकम मिला और उसको हम लोग ने इंडिया में लेके आए, that is called remittance to India, तो भी आपका तीनों में आएगा। अगर इंडिया में इनकम मिला और अगर हम फॉरेन लेके गए तो भी आपका तीनों में आएगा। काफ़ी सिंपल है। अभी हम इंपॉर्टेंट पॉइंट बात करते हैं, अगर फॉरेन का इनकम है, ठीक है, फॉरेन का इनकम है, ओनली फॉरेन इनकम है, इसको इंडिया लेके नहीं आए हम लोग, तो फॉरेन इनकम है, तो सबसे पहला आपको पॉइंट क्या देखना है कि कंट्रोलिंग इंडिया है क्या। तो अगर आपका फॉरेन इनकम है और कंट्रोल्ड अगर इंडिया से है तो फर्स्ट में आएगा, सेकंड में आएगा, थर्ड में नहीं आएगा। फर्स्ट में आएगा, सेकंड में आएगा, थर्ड में नहीं आएगा। और जो आपका सेकंड पॉइंट है, अगर फॉरेन इनकम है जिसका इंडिया से कुछ भी लेना देना नहीं है तो फर्स्ट में आएगा, सेकंड और थर्ड में नहीं आएगा। ठीक है, काफी सिंपल रूल है। That means it is taxable for resident and ordinary resident, resident but not ordinary resident, and तीसरा है आपका नॉन रेसिडेंट। तो वेरी वेरी सिंपल पॉइंट, इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनेगा उसमें आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है कि अगर इंडिया रिलेटेड इनकम है तो तीनों कॉलम में टैक्सेबल कर दो, फॉरेन इनकम है और कंट्रोलिंग इंडिया से है तो फर्स्ट दो कैटेगरीज में टैक्सेबल कर दो, एंड अगर फॉरेन इनकम है और जिसका इंडिया से कुछ लेना देना नहीं है तो सिर्फ आपको फर्स्ट कैटेगरी में टैक्सेबल उसको कर देना है। That is the basic rule. और अगर एग्रीकल्चर इनकम रहा तो किसी भी कॉलम में नहीं आएगा। फिर आपको क्या याद रखना है, पास्ट अनटैक्स प्रॉफिट्स, ठीक है, पास्ट अनटैक्स प्रॉफिट्स, तो ये पास्ट अनटैक्स प्रॉफिट्स रहेंगे वो भी तीनों कॉलम में आपके नहीं आएंगे। एग्रीकल्चर इनकम इंडिया का रहेगा तो भी तीनों कॉलम में नहीं आएगा, लेकिन एग्रीकल्चर इनकम अगर फॉरेन का रहेगा, फॉरेन का, तो फर्स्ट में आएगा, सेकंड और थर्ड में नहीं आएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है in the part of scope of total income. अभी हम डायरेक्टली हमारे हेड्स पे जाते हैं। अभी हेड्स ऑफ इनकम जो है, हेड्स ऑफ इनकम आप सभी को पता है, एवरीबडी नोज अबाउट इट। तो there are total five heads of income, everyone knows about it. Five heads of income कौन से कौन से हैं हमारे? Salary, house property, capital gain, business profession and other sources. अभी आपको क्वेश्चन कैसे आएंगे वो ध्यान से समझ लेना। सबसे पहले सैलरी के ऊपर क्वेश्चन आएगा। देखो अभी सैलरी में क्या चीजें आएंगी वो भी हम बात करने ही वाले। सैलरी में आपको एक हाउस प्रॉपर्टी भी दिया जा सकता है और ये हाउस प्रॉपर्टी आपका एलओपी हो सकता है। LOP, let out property, I will discuss it जब हम हाउस प्रॉपर्टी के बारे में डिस्कस करेंगे। फिर एक उसके साथ आपको अदर सोर्सेज भी आ सकता है। तो मैक्सिमम तीन हेड्स एक साथ आ सकते हैं। ज़्यादा करके सैलरी और अदर सोर्स एक साथ पूछ लिया, बट सैलरी और हाउस प्रॉपर्टी आता है तो हाउस प्रॉपर्टी में एसओपी नहीं आएगा, ओनली एलओपी आने के चांसेस है। This may carry twenty marks, ठीक है। इसमें ट्वेंटी मार्क्स का question directly salary plus house property plus other source, और इसमें दो डिडक्शंस होंगे। अब वो डिडक्शंस कौन से कौन से होने वाले हैं वो भी हम लोग रिवाइज करेंगे। सारे चैप्टर सिक्स ए के डिडक्शंस है, A T C, A T triple C वाले, वन बाय वन सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो सेकेंड जो पार्ट होगा that will be related with house property. तो इसमें आपको हाउस प्रॉपर्टी, अभी इसमें दोनों चीज़ें आ सकती है, एक आपका एलओपी हो सकता है और एक आपका एसओपी हो सकता है। और इसके साथ अपना एक चैप्टर तो कंफर्म है, अदर सोर्सेस वो तो फिक्स ही होता है, और उसके साथ अपने दो डिडक्शंस आएंगे and that will again carry twenty marks. फिर इसके बाद आपका जो टॉपिक है that will be business profession. तो very very important part business या फिर प्रोफेशन। तो business profession again will carry twenty marks. तो ये देखो, ये तीनों को मिला के कितने मार्क्स हो गए, सिक्सटी मार्क्स हो गए। बीस मार्क का आपका ऑब्जेक्टिव हो गया और बीस मार्क का आपका थियोरी हो गया, ऐसा मिला के आपका हंड्रेड मार्क्स हो जाएगा। अभी देखो बहुत सारे टॉपिक ऐसे हैं जो मैंने यहाँ पे डाले ही नहीं है, लेकिन आप इतने टॉपिक्स करोगे तो हो जाएगा। कैपिटल गेन वगैरह वो सब ऑप्शन में आ सकता है, बट ये टॉपिक्स आपको ध्यान से करने हैं। अभी हम एक एक टॉपिक को रिवाइज करना स्टार्ट करते हैं। आई होप कि आपको एक ओवरऑल आइडिया आ गया होगा कि किस तरीके से पेपर एक्सपेक्टेड हो सकता है। तो अगर आप सारी चीज़ें पढ़ के जाओगे तो पेपर में किस कौन सी भी चीज़ें आ जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है। और टैक्सेशन एक ऐसा सब्जेक्ट है या ऐसा पेपर है जिसमें टाइम का कंसेप्ट अवेलेबल नहीं होगा, मतलब कि टाइम कम पड़ता है बहुत लोगों को, तो इसमें ऐसा नहीं होने वाला है, उल्टा टाइम बचेगा प्रॉपरली। अगर आप टाइम से भी सॉल्व कर लोगे, थोड़ा डिले भी सॉल्व कर लोगे, तभी भी टाइम आपका बचने वाला है कल के पेपर में। तो इसके लिए इसमें कोई जितना इशू नहीं है। I hope I am very much clear in this. Just एक बार कमेंट देखना चाहता हूँ आप सबके, तो कमेंट्स एक बार करें कि if it is clear this much then type in the comment section as clear, then we can start with our first head of income. तो हमारा सबसे पहला हेड ऑफ इनकम होता है हमारा इनकम फ्रॉम सैलरी। मैं आपको इसके लेवल्स बताऊंगा, कौन से कौन से लेवल्स आपको पढ़ के जाने हैं कल के पेपर में।
उसमें से एक आध लेवल में क्वेश्चन आने ही वाला है। तो अकॉर्डिंगली इनकम फ्रॉम सैलरी की अगर हम बात करें तो इनकम फ्रॉम सैलरी में सबसे पहली चीज़ है, उसमें आपको ट्वेल्व मंथ्स का डिटेल्स दिया जाएगा। ट्वेल्व मंथ, जैसे कि basic salary twenty thousand per month, basic salary के बाद D A twenty percent of basic, मतलब आपको ट्वेल्व मंथ्स का इंफॉर्मेशन जो है वो पर मंथ बेसिस पे दिया जाएगा। तो ये पहला लेवल है जिसमें आपको पर मंथ बेसिस पे दिया जाएगा, या फिर इसमें आपको पर एनम के बेसिस पे भी दिया जाता है। पर एनम का मतलब होता है पूरे साल का, ठीक है, वो दैट इज वेरी सिंपल। तो ट्वेल्व मंथ्स का दिया रहेगा, मतलब पर मंथ का दिया रहेगा तो आपको मल्टीप्लाइड बाय ट्वेल्व करना है। पर एनम का दिया रहेगा तो आपको मल्टीप्लाइड बाय ट्वेल्व नहीं करना है। This is the first level. तो this is the first level of question, normal level है, उसमें पर मंथ या पर एनम आ सकता है। जो दूसरा हमारा लेवल है that is called as net salary, ठीक है, जहां पे भी आपको नेट सैलरी दिया रहेगा तो आपको क्या याद रखना है, नेट सैलरी अगर आपको दिया है तो जितने भी पॉइंट में डिडक्टेड वर्ड है वो आपको ऐड करना है, और डिडक्टेड वर्ड ऐड करने के बाद आपको फिर मिलेगा बेसिक सैलरी। तो whenever net salary is given, basic salary आपको कैलकुलेट करना पड़ता है। Basic salary we are going to calculate, so that is why try to read the question properly. Unless and until you see net salary, you will not add any deducted word. But, but if you see net salary word, you will add the deducted वाले जितने भी पॉइंट्स होंगे आप उसमें क्या करने वाले हो, आप उसमें ऐड करने वाले हो, फिर बेसिक सैलरी ढूंढेंगे और उसके बाद की प्रोसीजर आपकी सेम रहेगी। जो हमारा तीसरा लेवल है वो थोड़ा सा ट्रिकी लेवल है। ये वाले टाइप के क्वेश्चन अटेम्प्ट करने से पहले दो तीन बार सोच लेना, बिकॉज इसमें आ, क्या होता है, इसमें हमारा रिटायरमेंट रहता है और रिटायरमेंट में यूजुअली हम मंथ्स के कैलकुलेशन में गलत हो जाते हैं। मैं आपको एग्जांपल लेता हूँ, जैसे कि अगर आपको क्वेश्चन में दिया है कि कोई भी बंदा जो है फॉर कोई भी बंदा जो है वो अगर से फॉर एग्जांपल थर्टी फर्स्ट दिसंबर को काउंट करते हैं हम, से फॉर एग्जांपल कि कोई बंदा जो है वो थर्टी फर्स्ट दिसंबर को क्या करता है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को रिटायरमेंट ले लेता है, ठीक है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को उसने क्या कर दिया, रिटायरमेंट ले लिया। तो आप करोगे क्या अभी, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। आप सिंपल चीज फॉलो करोगे, अप्रैल टू दिसंबर उसने काम किया था, ठीक है, ये ऑन वर्क था वो, बराबर है। थर्टी फर्स्ट दिसंबर को उसने रिटायरमेंट ले लिया, तो कितने मंथ्स बनेंगे आगे, जनवरी टू मार्च, ठीक है। तो आपको करना क्या है, तो कितने मंथ्स के लिए वो काम पे था, नाइन मंथ्स के लिए वो काम पे था, थ्री मंथ्स के लिए वो काम पे नहीं था, that means he was not on the job for three months. तो ये मैंने अभी क्यों काउंट किया है, बिकॉज वेन एवर रिटायरमेंट का क्वेश्चन आएगा तब रिटायरमेंट में आपको रिटायरमेंट की डेट देखनी है एंड देन अकॉर्डिंगली आपको क्या करना है, multiplied by according to your question months को मल्टीप्लाई करना है।
सो रिटायरमेंट के क्वेश्चन में आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आएगा पेंशन। अब पेंशन आप सभी को पता ही होगा, पेंशन दो टाइप का होता है, एक होता है कम्यूटेड पेंशन और एक होता है अनकम्यूटेड पेंशन, ठीक है। Commuted and uncommuted, uncommuted is lump sum and uncommuted is monthly periodical, periodical pension, pension इसको हम कहते हैं। तो आ, सबसे सिंपल लॉजिक है कि पेंशन कभी मिलता है, पेंशन हमेशा रिटायरमेंट के बाद मिलता है, राइट। तो रिटायरमेंट इसका कब हुआ है, थर्टी फर्स्ट दिसंबर को। तो कितने मंथ्स आपके रिटायरमेंट के बाद गए, जनवरी, फरवरी, मार्च। इसका मतलब इस बंदे को थ्री मंथ्स का ही पेंशन मिलेगा। तो जितने भी पॉइंट्स आपके क्वेश्चन में आएंगे सारे पॉइंट्स को आप नाइन मंथ्स से मल्टीप्लाई करना है एंड सिर्फ आपको पेंशन जो है वो पेंशन आपको थ्री मंथ से मल्टीप्लाई करना है। यही ये मल्टीप्लीकेशन में ही गलती होती है, तो इसलिए आपको याद क्या रखना है, अगर आपके पेपर में रिटायरमेंट वाला क्वेश्चन आता है तो पहले उसके ऑप्शन वाला क्वेश्चन देखो कि कौन से टाइप का क्वेश्चन है। अगर ऑप्शन वाला क्वेश्चन आपको ये ट्वेल्व मंथ्स या नेट सैलरी वाला दिखता है तो वो आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, बिकॉज उसमें मल्टीप्लिकेशन वाला जो टाइप है उसका गलती होने का चांसेस कम है। तो वहाँ पे हमारी गलती नहीं होगी, तो वहाँ पे हमको जितने भी पॉइंट्स हम लिखेंगे उसके आपको मार्क्स जो है वो मिलने वाले हैं। यूजुअली पॉइंट सभी को पता है, बेसिक सैलरी, डियरनेस अलाउंस, फिर बाकी के सारे जो फैसिलिटीज़ मिलते हैं। उसमें एक चीज़ आपको याद रखनी है, बोनस, ठीक है। उसमें एक चीज़ आपको क्या याद रखनी है, बोनस याद रखना है। अगर बोनस डिक्लेयर्ड वर्ड आएगा, डिक्लेयर्ड, अगर बोनस डिक्लेयर्ड वर्ड आया तो हम नहीं लिखेंगे, और नॉर्मल अगर सिंपल वर्ड बोनस आया तो हम लिखेंगे, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। फिर इस चैप्टर में डिडक्शंस आते हैं, डिडक्शंस अंडर सेक्शन 16 आप सभी को पता होगा। पहला हम डिडक्शन लिखते हैं स्टैंडर्ड डिडक्शन। स्टैंडर्ड डिडक्शन कितना है, ग्रॉस सैलरी और fifty thousand whichever is less, तो पचास हजार की अमाउंट आपको यहाँ पे याद रखनी है पहला, ठीक है। दूसरा जो हमारा होता है दैट इज एंटरटेनमेंट अलाउंस। अब ये एंटरटेनमेंट अलाउंस जो है that is available only for government employee, और इसके लिए बहुत ही सिंपल है, एक्चुअल एंटरटेनमेंट अलाउंस रिसीव्ड, ये आपका फर्स्ट रूल होगा। फिर सेकेंड रूल होगा one fifth of basic salary, जो भी आपकी बेसिक सैलरी होगी वो आपको याद रखनी है। एंड नंबर थर्ड आपको याद रखना है मैक्सिमम लिमिट। इसकी लिमिट कितनी है, इसकी लिमिट है फाइव थाउजेंड रुपीज़। ये याद रखना बिकॉज ये कभी कभी ऑब्जेक्टिव्स में भी पूछा जाता है। तो ये आपका सेकंड डिडक्शन है जो सिर्फ गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ को ही मिलता है। और तीसरा हमारा पॉइंट है प्रोफेशन टैक्स, ये सभी का डिडक्शन है, सभी को मिल पाता है एंड सभी के सैलरी में से कट होता है। तो डिडक्शन अंडर 16 जब आप जो आपकी ग्रॉस सैलरी होगी उसमें से जब आप डिडक्शन अंडर 16 माइनस करोगे तब आपको मिल जाएगा income from salary and that will be your first point. ठीक है, इनकम फ्रॉम सैलरी इतने पॉइंट्स आपको उसमें पढ़ने हैं, कितने टाइप के लेवल्स आएंगे वो भी मैंने बताया, तीन टाइप के लेवल्स है। Choice of the question is very important, question ध्यान से पढ़े, उसके बाद ही अटेम्प्ट करने का सोचे कि कौन सा अटेम्प्ट करना है, वरना पहले रिटायरमेंट करने लग जाएंगे और बाकी के क्वेश्चन काफ़ी सिंपल हो सकते हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है। एंड अकॉर्डिंगली ये था आपका चैप्टर नंबर वन या हेड नंबर वन। जो हमारा सेकेंड टॉपिक है उसके ऊपर आते हैं हाउस प्रॉपर्टी। या हाउस प्रॉपर्टी स्टार्ट करने से पहले I just want to receive your comment in the comment section. I hope this salary में आपको क्या क्या चीज़ों के ऊपर फोकस करना है वो आपको पता चला होगा। Everyone has to reply, मुझे देखना है आप सभी लोग रिप्लाई करते हैं कि नहीं, ताकि आ, मुझे भी पता चले एग्जैक्टली कि आपको अभी तक की बातें जो भी मैंने बताई है वो क्लियर है सबको। तो जस्ट कमेंट करते रहे, कमेंट करें, कमेंट करना है, मैसेज में लिखना है आपको सिर्फ कि yes it is clear up till now we have studied about the salary part and everyone is clear with the salary part as concerned, how many types of questions you need to study, सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी है, उसी बेस पे आप पढ़ोगे तो that will be very much simple. चलो सबके कमेंट्स तो आ रहे हैं, अभी हम बढ़ते हैं हमारे सेकेंड टॉपिक में and that is income from house property. Very very simple topic, very very interesting topic and इसमें आपको एक चीज़ याद रख के जाना है, वो है फॉर्मेट। सभी को फॉर्मेट अभी तक क्लियर हुआ है और अगर नहीं हुआ है तो प्लेलिस्ट में जाइए, फ्री के वीडियोस डाल के रखे, उतने देख के भी जाएंगे तभी भी आपको सारे के सारे फॉर्मेट के पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे। सो फॉर्मेट की अगर बात करें, उसको पढ़ने से पहले हमारा सबसे पहला टाइप ऑफ प्रॉपर्टी होता है एलओपी और दूसरे टाइप का प्रॉपर्टी होता है एसओपी, और एक आ, दो एसओपी रहेंगे तो हमारा प्रॉपर्टी का कंसेप्ट होता है डीएलओपी। ठीक है, एलओपी का मतलब क्या है, एवरीबडी नोज। एलओपी का मतलब है let out property. अगर हमने हमारी प्रॉपर्टी किसी और को रेंट पे दी तो that is called as let out property. अगर हमने प्रॉपर्टी में खुद ही रहे, मतलब हमने अगर घर लिया, खुद का घर लिया और हमने हमने वो घर किसी को रेंट पे नहीं दिया, हम खुद ही उसमें रहते, that is called as self occupied property. और जब दो प्रॉपर्टीज हमारी सेल्फ ऑक्यूपाइड होती है तो फिर वो डीएलओपी का कंसेप्ट आता है, which is called as deem to be let out property. अभी सबसे पहले सिंपल चीज से स्टार्ट करते हैं। एसओपी जो है, एसओपी, एसओपी में आपको सिंपल चीज क्या याद रखनी है, जीएवी या एनएवी। एसओपी का नील होता है बिकॉज खुद के घर में रह के हम खुद को कभी भी रेंट नहीं देंगे। इसमें से आपको डिडक्शंस माइनस करने पड़ते हैं under section 24। Deductions under section 24 में आपको एक चीज याद रखनी है and that is interest on borrowed funds. ठीक है, इंटरेस्ट ऑन बोरोड फंड्स। इसमें मेजर चीज याद रखनी है, मेजर चीज ये है कि अगर 1999 ईयर के पहले आपने लोन लिया रहेगा तो आपका मैक्सिमम लिमिट बनता है 30,000 का, ये याद रखना है, पेपर में नहीं दिया जाएगा। और 1999 के बाद अगर आपने लोन लिया है तो मैक्सिमम लिमिट बनेगा 2 लैक्स का। तो आपको क्या करना है, आपको क्वेश्चन में देखना है कि इंटरेस्ट जो हम लोन पे जो इंटरेस्ट पेमेंट कर रहे हैं, जो हमने हमारे हाउस प्रॉपर्टी के लिए लिया था, उसका डेट क्या है। वो अगर 1999 के बाद का डेट है तो मैक्सिमम हमारा टू लैक्स बनेगा एंड मिनिमम थर्टी थाउजेंड बनेगा। और इसमें आपको याद रखना है विच एवर इज लेस, जो भी छोटा अमाउंट रहेगा वो हम लोग लेंगे। जैसे आपके क्वेश्चन में बोला है कि इंटरेस्ट का अमाउंट है पच्चीस हज़ार और उसने लोन लिया 2012 में, 2012 में लिया, तो 2012 में लिया तो लिमिट कितनी बनेगी, 99 के बाद है तो दो लाख। तो इन दोनों में से विच एवर इज लेस है वही आपको डिडक्शन मिलेगा, मतलब ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का ही आपको डिडक्शन सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी में मिलेगा। I hope I am very much clear. जिन लोगों ने पहले अच्छी तरीके से पढ़ा है उनको पता चला होगा मैंने क्या कहा है यहाँ पे। That is the point related with your house property का LOP as concern, sorry SOP as concern. अभी हम पढ़ेंगे हमारे एलओपी को। LOP is what? LOP is let out property. बहुत ही सिंपल है। सबसे पहली चीज एलओपी में आपको कैलकुलेट करना है ग्रॉस एनुअल वैल्यू। बहुत ही सिंपल है, फॉर्मेट ही रिवाइज हो जाएगा। ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैसे ढूंढना है, तीन पॉइंट को कंपेयर करना है, municipal value, fair rent, actual rent. लेकिन यहाँ पे आपको एक्चुअल रेंट में से अनरियलाइज रेंट को क्या करना है, माइनस करना है। तो इन तीनों में से, इन तीनों में से जो भी आपका हायर वैल्यू रहेगा, जो भी आपका बड़ा वाला वैल्यू रहेगा, उन तीनों में से जो बड़ा वाला वैल्यू रहेगा उसको हम लोग क्या कंसिडर करेंगे, that will be called as gross annual value. इसमें से हमें माइनस करना है म्युनिसिपल टैक्सेस पेड। अभी इसके लिए रूल याद रखना, एग्जामिनर फंसा सकता है हमको। ये जो म्युनिसिपल टैक्सेस पेड का कंसेप्ट है ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये ओनर ने भरना चाहिए। पहला रूल है ओनर ने भरना चाहिए। दूसरा रूल है प्रीवियस ईयर का ही होना चाहिए। किछ, कोई पिछले साल का अगर इंफॉर्मेशन दिया है तो उसको हम कंसिडर नहीं करेंगे। It should be paid by owner, that is rule number one, and it should be of the previous year. Normally आपको पेपर में दिया जाता है municipal taxes paid by tenant. अगर टेनेंट ने भरा है तो हम नहीं लिखेंगे, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एंड अगर ओनर ने भरा है तो ही हम लिखेंगे, that is very important because एक बार आपने अगर टेनेंट का भी लिख लिया आपका हाउस प्रॉपर्टी पूरा रॉन्ग होने के चांसेस बन जाएंगे। हम ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से इसको माइनस करेंगे, we will get the answer and that is called as net annual value, in short called as NAV. इसमें से हम लोग डिडक्शन माइनस करेंगे अंडर सेक्शन 24, जिसमें दो डिडक्शन आते हैं, एक होता है स्टैंडर्ड डिडक्शन एंड रूल है इसका 30% ऑफ एनएवी। तो आपका जो भी एनएवी रहेगा उसका 30% आपको ढूंढना है, और दूसरा आपका जो भी इंटरेस्ट रहेगा जो आपने लोन लिया है आपके हाउस प्रॉपर्टी से रिलेटेड, उसका डिडक्शन भी आपको मिलेगा, जिसमें कोई भी लिमिट नहीं है, जितना आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा माइनस कर देना। तो एनएवी में से जब आप ये दो डिडक्शंस को माइनस करोगे तब आपको एलओपी मिल जाएगा। और हाउस प्रॉपर्टी कैसे मिलता है, हाउस प्रॉपर्टी ढूंढने का सिंपल कैलकुलेशन है, एलओपी में से आपको एसओपी माइनस करना है। माइनस इसलिए करना है कि एसओपी हमेशा नेगेटिव आता है, और एलओपी में से जब आप एसओपी को माइनस करोगे तब आपको हाउस प्रॉपर्टी का आंसर जो है वो मिल जाएगा। और होप कि आप, मैंने पूरे बातें आपको क्लियरली बता दी है हाउस प्रॉपर्टी से रिलेटेड। अगर हाउस प्रॉपर्टी में लेवल्स की बात करें तो सबसे पहला हमारा लेवल है एलओपी में ज़्यादा लेवल है, नॉर्मल लेवल जो सिंपल कैलकुलेशन आता है, municipal value, fair rent, actual rent, whichever is higher वाला। दूसरा जो हमारा कंसेप्ट है जिसमें आपको क्वेश्चन में वैकेंसी पीरियड दिया जाएगा, ठीक है। What is this vacancy period? Vacancy period का मतलब होता है ये आपको मंथ्स में दिया जाएगा, one month, two month, three month. तो आपको करना क्या है, आपको वैकेंसी पीरियड एक्चुअल जो रेंट आएगा, एक्चुअल रेंट के बाद आपको वैकेंसी पीरियड को माइनस करना है। उस टाइप का भी प्रैक्टिकल क्वेश्चन मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया था, प्लेलिस्ट में आप जाके देख सकते हैं, आपको वहां से भी पॉइंट्स को क्लियर होने में हेल्प हो जाएगा। दैट इज वैकेंसी पीरियड वाला क्वेश्चन। तीसरा जो है उसमें आपको एक्चुअल और अनरियलाइज रेंट भी दिया रहेगा, तो आपको सिंपल है एक्चुअल रेंट में से अनरियलाइज रेंट को माइनस करना है। बाकी इसमें फॉर्मेटिंग वाइज ज़्यादा कुछ चेंजेस आपको देखने नहीं मिलेंगे, दैट इज इंपॉर्टेंट. और एक दूसरा पॉइंट, अगर आप प्री एक्विजिशन इंटरेस्ट की बात करें, ये कभी-कभी ऑब्जेक्टिव्स में पूछा जाता है, प्री एक्विजिशन इंटरेस्ट का डिडक्शन जो है वो आप कितने ईयर्स तक ले सकते हैं, तो आपको याद रखना है प्री एक्विजिशन इंटरेस्ट का डिडक्शन आप फाइव ईयर्स तक ले सकते हो। ऑब्जेक्टिव्स में कहीं पूछ लिया, मैच द फॉलोइंग में आ गया तो आपके पास होना चाहिए, इसलिए ये पॉइंट आपको याद रखना है। That is your topic number second. फिर एक तीसरा टॉपिक हम डिस्कस करते हैं जो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है and which is called as other sources. तो other sources is one of the important topic. Other sources की हम बात करें तो इसमें दो टाइप के सेक्शंस कवर होते हैं, section 57 and section 58। Other sources काफ़ी सिंपल चैप्टर है, आप सभी को पता होगा कि ऐसे इनकम जो इनकम है और वो रिमेनिंग फोर हेड्स में टैक्सेबल नहीं है तो वो हम अदर सोर्सेस में लिखते हैं, जैसे कि रॉयल्टी है, जैसे कि डिविडेंड्स है, जैसे कि इंटरेस्ट है, जैसे कि गिफ्ट्स है, बहुत सारी चीज़ें हैं जो अदर सोर्सेस में कवर होती है। इसमें से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना है, गिफ्ट के बारे में आपको याद रखना है। अगर हम गिफ्ट की बात करें तो गिफ्ट में आपको क्या याद रखना है, आई एम डॉक्टर याद रखना है। क्या याद रखना है, आई एम डॉक्टर। काफी सिंपल है। What is this abbreviation I am doctor? Inheritance, marriage, death और रिलेटिव, ठीक है। Inheritance, marriage, death and relative, इन चारों कैटेगरीज के बेसिस पे अगर आपको गिफ्ट मिला रहेगा तो इट इज नॉट टैक्सेबल। क्या याद रखना है, इनहेरिटेंस, मैरिज, डेथ, रिलेटिव, इन चारों कैटेगरीज में आपको अगर गिफ्ट मिला होगा तो इट इज नॉट टैक्सेबल। और अगर आपको गिफ्ट फ्रेंड ने दिया होगा, अदर्स कैटेगरी में अदर्स वाले पॉइंट्स आते हैं, तो आपको इसमें याद रखना है up to rupees fifty thousand it is not taxable and above rupees fifty thousand पूरा टैक्सेबल बन जाएगा। मतलब फिफ्टी वन थाउजेंड है तो पूरा का पूरा फिफ्टी वन थाउजेंड ही टैक्सेबल बनेगा, वो आपको याद रखना है।
और दूसरा याद रखना है, father, mother, brother, sister, grandfather, grandmother, इन सभी लोगों से जब गिफ्ट मिलता है तो इट इज नॉट टैक्सेबल। वो आपको याद रखना है। Father, mother, brother, sister, grandfather, grandmother, सभी लोगों से जब गिफ्ट मिलेगा that is not at all taxable. दूसरा एक चीज आपको इस चैप्टर में याद रखना है अबाउट फैमिली पेंशन। तो फैमिली पेंशन का रूल याद रखना है। फैमिली पेंशन का रूल है एग्जेम्प्ट का 33.33% ये आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा, या इसका एक मैक्सिमम लिमिट भी है और रुपीस 15,000, ठीक है। कितना एग्जेम्प्ट रहेगा? 15,000, विच एवर इज लेस। इन दोनों में से जो छोटा अमाउंट है वो क्या बन जाएगा, वो आपका एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो ये अदर सोर्सेस में जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो मैंने आपको बताया। तो आपको क्या पता तो है कैसे सॉल्व करना है। पहले आप हाउस प्रॉपर्टी कर लोगे या सैलरी पूछा तो सैलरी कर लोगे, अदर सोर्स कर लोगे, फिर उसको मर्ज करके हम ग्रॉस टोटल इनकम को कैलकुलेट कर लेते हैं। That is about the chapter of other sources. Other sources आपके दो दो तीन तीन पॉइंट्स सभी हेड्स में पूछे जाएंगे, तो ध्यान से आपको सॉल्व करने हैं। अदर सोर्सेस भूलना नहीं है कि क्वेश्चन में अदर सोर्सेस नहीं था, मैंने किया नहीं। अभी नेक्स्ट जो आपका चैप्टर है that is called as PGBP। I hope कि मैंने आपको अभी तक तीन चैप्टर्स के बारे में बताया है and this three topics are clear to everyone. I just want to see your comments in the chat section. Let me see once in the comment section so that I can move further, because ये PGBP जो है chapter profits and gains from business profession, that will carry again 20 marks. तो जस्ट मुझे आपके कमेंट आने चाहिए कमेंट सेक्शन में। एवरीवन जस्ट कमेंट करें एक बार, सो that अभी जितने पॉइंट्स बताए, जो लोग कंफ्यूजन में है कि कैसे टाइप के क्वेश्चंस आएंगे, क्या पूछेंगे, पेपर में किस तरीके से पढ़ना है, क्या-क्या चीज़ों को रिवाइज करना है, तो ये आज का सेशन आपको काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। तो इसीलिए मुझे कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स आने चाहिए कि अभी तक जितनी बातें मैंने आपको बताई है उतनी आपको क्लियर हुई है, एंड उस बेस पे हम अभी हमारे दो टॉपिक्स जो लास्ट के हैं PGBP and एक हमारा कैपिटल गेन, उसके बाद एक डिडक्शंस के बारे में भी थोड़ा सा डिस्कशन हम कर लेंगे। चलो कमेंट्स तो सबके आ रहे हैं, very good all of you. Let us see about PGBP, profits and gains from business profession. इसमें सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको सबसे पहले क्वेश्चन में देखना है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया है, तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट दिया है तो आपको याद रखना है उसमें नेट प्रॉफिट का कंसेप्ट, ठीक है। मैं आपको फॉर्मेट ही रिवाइज करवा देता हूँ। नेट प्रॉफिट सबसे आपको शुरू करना है, नेट प्रॉफिट तो क्या होगा आपका format, net profit as per profit and loss account, ठीक है। बहुत ही सिंपल है, ये आपको क्वेश्चन में दिया जाएगा। उसके बाद आपको इसमें ऐड करना है डिसअलाउड एक्सपेंसेस, ठीक है। कोई कोई डिसअलाउड लिखता है, कोई अलग नाम लिखता है, कंसेप्ट एक ही है।
हमको क्या ऐड करना है, डिसअलाउड एक्सपेंसेस। अभी ये आपको कहाँ मिलेंगे, ये आपको मिलेंगे प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में। बहुत ही सिंपल रूल बता रहा हूँ ताकि इधर उधर कहीं पे देखने की कुछ ज़रूरत ही नहीं पड़नी चाहिए कि डिसअलाउड एक्सपेंसेस है तो सही, लेकिन वो मिलेंगे कहाँ पे। तो डिसअलाउड एक्सपेंसेस आपको मिलेंगे प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड में। अब ध्यान से सुनना जिनको भी ये कंफ्यूजन होता है, ऐसे एक्सपेंसेस जो बिजनेस के नहीं है, ऐसे एक्सपेंसेस जो बिजनेस के नहीं है, मैंने यहाँ पे नहीं है हिंदी में लिखा है, आपको समझना चाहिए कि ऐसे एक्सपेंसेस जो बिजनेस के नहीं है वही हम यहाँ पे ऐड करेंगे। ऐसा क्यों कर रहे हैं हम? बिकॉज जो हमारा अकाउंटेंट है उसने ऑलरेडी वहाँ पे ऐड करके दिखा दिया, मतलब हमारे डेबिट साइड में दिखा दिया, तो क्या हो गया, नेट प्रॉफिट में से एक्सपेंसेस माइनस होके प्रॉफिट कम दिख रहा है। अभी इनकम टैक्स को क्या है, एग्जैक्ट प्रॉफिट ढूंढना है, इसीलिए वो फिर से ऐड बैक कर लेगा। तो आपको ऐड करना है डिसअलाउड एक्सपेंसेस, फिर आपको लेस करना है डिसअलाउड इनकम्स। अगर डिसअलाउड एक्सपेंसेस आपको डेबिट में मिलेगा तो डिसअलाउड इनकम्स आपको प्रॉफिट एंड लॉस के क्रेडिट साइड में मिलेगा। और ये कौन से पॉइंट्स होते हैं, ये ऐसे इनकम जो बिजनेस के नहीं है। मैक्सिमम इसमें आपको अदर सोर्सेस के पॉइंट्स मिलेंगे, मैक्सिमम इसमें आपको अदर सोर्सेस के ही पॉइंट्स यहाँ पे मिलेंगे, दैट इज इंपॉर्टेंट। फिर आपको एक फॉर्मेलिटी का पॉइंट लिखना है, add unrecorded, add unrecorded allowed incomes, ये फॉर्मेलिटी है, यहाँ पे आपको डैश मारना है। फिर आपको नेक्स्ट लिखना है unrecorded allowed expenses, unrecorded allowed expenses, यहाँ पे आपको डेप्रीसिएशन लिखना है, वो भी एडजस्टमेंट में दिया हुआ, तो वो आपको यहाँ पे लिखना है एडजस्टमेंट का डेप्रीसिएशन। और अगर आपके प्रॉफिट एंड लॉस में भी डेप्रीसिएशन दिया है तो वो आपको डिसअलाउड एक्सपेंसेस में लिखना है। तो क्वेश्चन का डेप्रीसिएशन डिसअलाउड एक्सपेंसेस में आएगा और एडजस्टमेंट का डेप्रीसिएशन यहाँ पे आएगा। इसके बाद जब आप इसको प्लस माइनस प्लस माइनस करोगे तब आपको बिजनेस प्रोफेशन का आंसर मिल जाएगा। बहुत ही सिंपल टॉपिक है। बिजनेस प्रोफेशंस के साथ अदर सोर्सेस तो पक्का ही होगा, क्रेडिट साइड में देखना है। और बिजनेस प्रोफेशन के साथ अगर क्रेडिट साइड में आपको कहीं पे हाउस प्रॉपर्टी दिखता है, income from let out property या हाउस प्रॉपर्टी, तो उस क्वेश्चन में हाउस प्रॉपर्टी भी है, तो आपको हाउस प्रॉपर्टी का एलओपी सॉल्व करना पड़ेगा। तो अगर वैसे वाला टाइप आता है तो वो भी ध्यान रखना, एलओपी भी आपको सॉल्व करना पड़ सकता है। That is about business profession. जो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा that is called as capital gain. अभी ये एक ऑप्शन वाला टॉपिक है, ऑप्शन में जा सकता है, लेकिन फिर भी इसको पढ़ के जाना, बिकॉज ये क्या है, दस दस मार्क्स के क्वेश्चन में आते हैं, तो दस मार्क्स के क्वेश्चन भी आप अटेम्प्ट कर पाओगे। तो अगर आप पहले ही छोड़ के जाओगे तो फिर प्रॉब्लम हो सकता है। इसमें एक कंसेप्ट है L T C G and S T C G, ठीक है। L T C G And STCG. What is LTCG? It is called as long term capital gain and STCG is called as short term capital gain. ज़्यादा करके questions long term capital gain पे ज़्यादा होते हैं, तो LTCG पे क्वेश्चन ज़्यादा होते हैं। काफ़ी सिंपल है। सबसे पहले आपको लिखना है फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन। इसका मतलब क्या होता है? Full value of consideration is what? The selling price. आपने प्रॉपर्टी कितने में बेचा है तो वो भी फुल वैल्यू ऑफ कंसिडरेशन होगा, वो आप लिखोगे। LTCG का कंसेप्ट क्या है? अगर आपने प्रॉपर्टी तीन साल के बाद बेच दिया तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, और अगर शेयर्स है तो एक साल के बाद बेच दिया तो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन। वो बेस आप सभी को ऑलरेडी पता होगा। इसमें से हम क्या करेंगे? एक्सपेंसेस ऑफ ट्रांसफर को क्या करेंगे? एक्सपेंसेस ऑफ ट्रांसफर को हम इसमें से माइनस करने वाले। What is this expenses of transfer? Expenses of transfer का मतलब होता है ब्रोकरेज, स्टैम्प ड्यूटी, कमीशन, ऐसे पॉइंट्स आपको यहाँ पे लेस करने हैं। उसके बाद आपका पॉइंट आएगा ये जो इंडेक्स का कंसेप्ट है, इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, ये भी आपको लिखना है। ये सॉल्व कैसे करना है मैं आपको फॉर्मूला बताता हूँ। इसमें से आपको क्या माइनस करना है? इसमें से आपको माइनस करना है इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट, ये भी आपको माइनस करना है। दोनों के रूल बताता हूँ। इंप्रूवमेंट के लिए एक रूल याद रखने का कि 2001, 2001 के बाद जो भी आपने इंप्रूवमेंट्स किए हैं वो ही लेने हैं। 2001 के पहले अगर आपको कुछ भी इंप्रूवमेंट्स क्वेश्चन में दिए होंगे तो वो आपको नहीं लेने हैं, नॉट टू बी टेकन। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 2001 के पहले वाले हमें नहीं लेने हैं, 2001 के बाद वाले ही हमें लेने हैं। That is the point. Now let us understand the formula. It's very simple. अगर हम सबसे पहले पॉइंट की बात करें, that is index cost of acquisition की, तो फॉर्मूला काफ़ी सिंपल है। Cost of acquisition divided by index of purchase year multiplied by index of transfer year. So index of transfer year, ये आपका फॉर्मूला बनेगा। उसके बाद अगर हम इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट की बात करें तो वो भी एक बार रिवाइज कर लेते हैं। इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट का फॉर्मूला क्या बनेगा? Cost of improvement divided by index of improvement year multiplied by index of transfer year. ठीक है, काफी सिंपल है। ट्रांसफर ईयर में आपका जो प्रीवियस ईयर रहेगा उसका इंडेक्स आपको दिया जाएगा, वो इंडेक्स आपको यहाँ पे लेना है एंड देन आपको इसको सॉल्व करना है। तो दोनों फॉर्मूलाज भी मैंने आपको बता दिए। वैसे तो कैपिटल गेन 10 मार्क्स का आता है, वो ऑप्शन में जा सकता है। और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट के बाद एक और एक एडजस्टमेंट आपको कभी-कभी पेपर में डाला जाता है, जैसे कि न्यू हाउस परचेज। तो आपको लास्ट में क्या करना है, न्यू हाउस परचेज अगर आपको दिया है तो इंडेक्स कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन और इंडेक्स कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट के बाद लास्ट में आपको न्यू हाउस परचेज का जो प्राइस रहेगा वो भी आपको लेस कर देना है। That's it, this are the five heads. तो किस तरीके से कौन से पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना है, आई होप मैंने सारी बातें आपको क्लियर कर दी है।
एंड शॉर्ट नोट्स की अगर बात करें, थियोरी क्वेश्चंस की अगर बात करें, देखो हर चैप्टर का जो बेसिक बेसिक पॉइंट है वो भी आप अगर पढ़ के जाओगे तो उससे जो भी शॉर्ट नोट्स बनेंगे आप इजीली लिख सकते हो। अभी हम एक काम करेंगे, अभी जो है अभी हम डिडक्शंस को रिवाइज कर लेते हैं कि आपको पेपर में जो डिडक्शंस आने वाले हर एक क्वेश्चन में आपको मिनिमम एक और मैक्सिमम जो है वो दो डिडक्शंस पूछे जाएंगे। डिडक्शंस अंडर चैप्टर सिक्स ए, ये आपको याद रखना है। और इसमें मैंने एक वीडियो ऑलरेडी डेडिकेटेड बनाया है, अगर आपको पूरा डिटेल में इसको देखना है तो वो वीडियो जाके देख सकते हैं। डिडक्शन अंडर चैप्टर सिक्स से ये सारे के सारे डिडक्शन 80 में होते हैं। सारे के सारे डिडक्शन किस में होते हैं? Eight zero eighty, that is section 80 chapter six A. तो सबसे पहला जो डिडक्शन है हमारा that is called eighty C. Eighty C में कौन से कौन से पॉइंट्स आते हैं ध्यान से सुन लेना, आपने पहले पढ़ा होता होगा तो आपको ये पता है। L I C premium paid, principal repayment of housing loan, tuition fees of two childrens, interest on N S C, contribution to provident fund, ऐसे आपके पॉइंट्स उसमें आएंगे। पॉइंट्स तो बहुत सारे हैं, मेजर चीज़ आपको याद रखनी है लिमिट वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का लिमिट है, उससे ज़्यादा डिडक्शन यहाँ पे नहीं मिलेगा। मैक्सिमम लिमिट है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड। क्वेश्चन में कितना भी अमाउंट आ जाए एक लाख पचास से ज़्यादा डिडक्शन नहीं मिलेगा। क्वेश्चन में अगर एक लाख आ गया तो एक लाख का ही मिलेगा, विच एवर इज लेस का कंसेप्ट है। दूसरा हमारा पॉइंट है eighty triple C. Eighty triple C में आपको याद रखना है इन्वेस्टमेंट इन पेंशन पॉलिसी, इसका भी लिमिट कितना है वन लाख फिफ्टी थाउजेंड की लिमिट है। लेकिन एक दूसरी चीज़ याद रखनी है, एटी सी और एटी ट्रिपल सी दोनों का कंबाइंड लिमिट वन लाख फिफ्टी है। ऐसा नहीं कि दोनों का मिला के थ्री लैक्स है, दोनों का कंबाइंड लिमिट मिला के तो वन लाख फिफ्टी का डिडक्शन आपको मिल सकता है। उसके बाद हमारा पॉइंट है एटी डी। एटी डी की अगर बात करें तो eighty D is related with mediclaim. Eighty D is related with what? Mediclaim. तो मेडिक्लेम का अगर अमाउंट याद रखना है तो आपको याद रखना है नॉर्मल पर्सन के लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और अगर सीनियर सिटीजन है उसके पेरेंट्स वगैरह भी तो फिफ्टी थाउजेंड का डिडक्शन आपको मिल सकता है। And the amount should be paid by cheque, cash payment deduction not allowed at all. That is number three, eighty D. उसके बाद आपका आएगा eighty double D. Eighty double D is disability वाला सेक्शन, लेकिन इसमें डिसेबिलिटी कौन है? डिसेबिलिटी ऑफ डिपेंडेंट्स याद रखना है आपको, डिसेबिलिटी ऑफ डिपेंडेंट्स मतलब असेसी के जो पेरेंट्स है, ब्रदर है, सिस्टर है, उसके ऊपर डिपेंड है, तो उसको आपको याद रखना है। अगर चालीस परसेंट तक डिसेबिलिटी रहेगा तो डिडक्शन नहीं मिलेगा, चालीस परसेंट से लेके अस्सी परसेंट तक रहेगा तो उसको डिडक्शन मिलेगा सेवेंटी फाइव थाउजेंड का, और अगर अस्सी परसेंट से ऊपर डिसेबिलिटी रहेगा तो उसको सीधा डिडक्शन मिलेगा वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का। उससे कम रहेगा, चालीस परसेंट से कम रहेगा तो कोई भी डिडक्शन वहाँ पे मिलने वाला नहीं है, वो आपको ध्यान रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है and that you have to remember. That is about the eighty double D. अगर हम एट्टी डबल डी के साथ एट्टी यू को कंबाइंड कर ले तो ये सेम है डिसेबिलिटी, लेकिन यहाँ पे जो है ना असेसी खुद ही डिसेबल्ड है।
एटी डबल डी में असेसी के पेरेंट्स डिसेबल्ड है, एटी यू में असेसी खुद ही डिसेबल्ड है, तो उसके लिए भी यही कंडीशंस या यही प्रोविजंस एप्लीकेबल होंगे, 40% वाले या 40 टू 80% वाले एंड 80% वाले जो अभी हमने देखा 80% से ऊपर। कभी-कभी आपके क्वेश्चन में ये परसेंटेज नहीं दिया जाता, आपके क्वेश्चन में सीवियर डिसेबिलिटी ऐसा वर्ड दिया जाता है, याद रखना है आपको। और ये डिसेबिलिटी का सेक्शन है ना, हमेशा फर्स्ट लाइन में होता है, mister so and so is physically disabled, mister so and so is disabled up to 60%। तो कभी भी आप क्वेश्चन जब पढ़ोगे तो फर्स्ट लाइन बराबर पढ़ना, वहां पे आपको ये डिडक्शन मिल जाएगा और वो आपको याद रखना है। एटी यू तक हमने डिस्कस कर लिया, जो आपको याद रखना है for the point. Eighty E that is interest on loan for higher education, interest for education ऐसा लिखता हूं मैं। तो interest on loan for higher education no limit, जितना भी इंटरेस्ट पेमेंट करेगा उसका डिडक्शन मिल जाएगा। और हमारा पॉइंट है eighty T T A, eighty T T A is what, interest on savings bank, interest on savings bank account. इसमें आपको याद रखना है कि डिडक्शन कितना मिलेगा, मैक्सिमम डिडक्शन मिलेगा दस हज़ार, दस हज़ार से दस हज़ार से ज़्यादा अगर कुछ पॉइंट है तो उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा, टेन थाउजेंड तक ही डिडक्शन मिलेगा। ये ओवरऑल डिडक्शंस है जो हमेशा आपके पेपर में पूछे जाते हैं, सिर्फ आपको पेपर में ध्यान से पढ़ना है। डिडक्शन का एक डिडक्शन का एक मार्क मिलेगा, अगर आप दो डिडक्शन प्रॉपर लिखोगे तो वहाँ पे आपको दो मार्क्स सीधे मिल जाएंगे। तो this is the part related with your direct tax. I hope कि मैंने सारे पॉइंट्स आपको बता दिए किस तरीके से आपको कौन से कौन से पॉइंट्स के ऊपर फोकस करना है। अभी भी अगर आपकी कुछ चीज़ें क्लियर नहीं है तो चैनल पे वीडियोस अवेलेबल है, चैनल पे जाइए, वीडियोस प्लेलिस्ट में जाइए, सारी चीज़ें देखिए। और अगर प्लेलिस्ट में नहीं मिल पा रहे आपको तो मुझे व्हाट्सएप पे एक मैसेज करें, आ, नंबर मेरा जो डिस्क्रिप्शन है आपका वीडियो का वहाँ पे अवेलेबल है, वहाँ पे जाके सिर्फ मैसेज करें, मैं आपको सारे वीडियोस की लिंक एक साथ भेज दूंगा। तो that will be the points. I hope कि ये जो रिविजनरी सेशन की सीरीज़ मैंने स्टार्ट की है उससे आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट आपके पेपर में मिलेगा और जो आपके सिली मिस्टेक्स होते हैं स्टूडेंट्स के हमेशा, वो आपके सिली मिस्टेक्स आपके पेपर में नहीं होंगे। तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो अभी सब्सक्राइब कर लेना, ताकि अगले सेमेस्टर में भी आपको इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस और प्रॉपर वीडियोस मिलने वाले हैं। ऐप डाउनलोड करके रखें, सब कुछ फ्री है, ऐप डाउनलोड करें, Instagram पे फॉलो करें, facebook पे फॉलो करें, जहाँ पे, अ, सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म है सभी जगह पे फॉलो करें, सबका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ताकि एक आप हमारी और आपकी एक कम्युनिटी बन जाए और वहाँ पे हम जो भी चीज़ें शेयर करें ताकि एक भी नोटिफिकेशन आपका मिस नहीं हो और आपके पास सारे के सारे इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आए। Thank you very much from this session. I hope कि आपको ये सेशन समझ में आया होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करके अपने फ्रेंड्स पे शेयर करना ना भूले, बिकॉज हमारे एक शेयर से उनको भी ये पेपर में बेनिफिट मिल सकता है। Thank you very much all of you, bye bye, take care and wish you all the best for tomorrow's paper.